नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आप सिंथेटिक पुरानी साड़ी आपके पास है तो उसको फेंकने से पहले इस वीडियो को ज़रूर देखें। यह बहुत ही आसान है और बहुत ही अच्छा, इससे आपको हम बहुत ही खूबसूरत सा डोरमेट बनाने के लिए बताएंगे। तो इसको आप आसानी से देखिए कितना आसानी से आप इसको डोरमेट को तैयार कर सकते हैं। सिंथेटिक साड़ी जो होता है वह मतलब कि जब पुराना हो जाता है तो वह पोंछने उछने वगैरह सब में काम में नहीं आता है, तो लोग फेंक देते हैं। तो इसको फेंकिए मत, इसको हम देखिए कितना खूबसूरत सा डोरमेट बनाने के लिए बता देंगे। तो उससे क्या होगा, आपका साड़ी भी नहीं फेंकाएगा और डोरमेट भी बन जाएगा और यह आपको बाजार जैसा ही दिखेगा और बहुत ही खूबसूरत लगेगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए, सबसे पहले आप सिंथेटिक साड़ी को लंबाई से आप थोड़ा पतला पतला एकदम देखिए हम कितना पतला फाड़े हैं, बहुत ही पतला पतला इसको कट कर लीजिए, फाड़ लीजिए और डोरी के टाइप का बना लीजिए, ऐसे डोरी जैसा बना लीजिए आप। और बना करके सबको जोड़ करके एकदम आराम से रख लीजिए, सबको जोड़ दीजिए एक में। और उसके बाद आप बनाना शुरू कीजिए। तो जो शुरू का धागा रहेगा, यानी कि ये जो डोरी शुरू में रहेगा, उसको आप जो है ऐसे दो तीन बार ऐसे लपेटिए, एक दो तीन, तीन बार लपेट लिए। अब इस पे हम ऐसे क्रोशिया को डालेंगे और इस तरह से इसको यहाँ पर से निकाल लेंगे। फिर देखिए इसको इस तरह से डाल के इसमें से बीच से निकाल लेंगे। फिर देखिए इस तरह से डालेंगे और क्रोशिया, अब देखिए इसको यहाँ पर इस तरह से लेंगे और ऐसे निकाल के इससे बीच से ऐसे निकाल देंगे इस तरह से। अब हम क्या करेंगे, इसको उंगली से ऐसे निकाल लेंगे, इसको उंगली से निकाल लेंगे और इसके आगे अब जो है इस तरह से इस पे डालेंगे और ऐसे निकाल के धागा को ऐसे उंगली पे लपेट लेंगे और देखिए इसको इस तरह से इस पे डाल के बीच में और इसको इस तरह से निकाल के दोनों चेन को फिर एक चेन बना देना है। फिर ऐसे बीच से डालेंगे, ऐसे निकालेंगे और दोनों चेन को एक चेन बना लेंगे। देखिए इस तरह से हम पूरे में बनाते जाएँगे, गोल तक घुमा देंगे, चारों ओर इस तरह से घुमा लेंगे, यहाँ से यहाँ तक बना लेंगे। तो हम बना लेते हैं पूरे में। यहाँ पर हम चारों तरफ गोलाई में बारह चेन बना लिए हैं। अब यहाँ पर देखिए इसमें ये जो हम चेन यहाँ पर बनाए हैं, इस पे अब हम यहाँ पर से बनाना शुरू करेंगे। तो इसको चेन में से घुसाएंगे और इस तरह से निकाल के एक बना देंगे और फिर उसी चेन में डाल करके फिर एक एंगल बनाएंगे। देखिए उसी चेन पे डाल करके फिर एक एंगल बनाएंगे। यहाँ पर हम दो एंगल बनाते जाएंगे, एक चेन पर दो एंगल, फिर आगे वाला चेन पे इस पे भी हम दो एंगल बनाएंगे। देखिए इस तरह निकालेंगे और फिर यहाँ पर भी दो एंगल बनाएंगे। यहाँ एक हो गया, फिर उसी में बनाएंगे, दो हो गया, फिर इसके आगे में भी दो एंगल बनाएंगे, एक हो गया, फिर उसी चेन पे बनाएंगे, देखिए दो हो गया। फिर अब देखिए उसके आगे वाला चेन में बनाएंगे। देखिए आगे वाला चेन में यहाँ फिर एक एंगल बनाएंगे, ऐसे देखिए एक एंगल बन गया। और फिर देखिए उसी चेन पे जिस पे कि हम बनाए हैं उसी चेन पे फिर एक एंगल बनाएंगे। देखिए इस तरह से दो एंगल हो गया। इस तरह से हम पूरे में बनाते जाएंगे। तो हम पूरा बना लेते हैं। यहाँ पर हम पूरा एक बार गोल गोल बन गए हैं। यहाँ पर एक चेन पे दो एंगल पूरे में बना लिए हैं। अब दूसरा राउंड जब बनाएंगे तो इस राउंड में हम क्या करेंगे, एक चेन पे एक एंगल बनाएंगे, एक चेन पे एक एंगल, फिर एक चेन पे एक एंगल, इस तरह से हम बनाते जाएंगे। इस बार दो एंगल नहीं बनाएंगे, इस बार एक चेन पर एक एंगल बनाएंगे। तो क्या होगा, सिकुड़ेगा नहीं या फैलेगा नहीं। तो इस तरह से थोड़ा सा ध्यान आपको इस पे रखना होगा कि अगर हमारा पायदान जो है या डोरमेट जो भी है, तो ये अगर हमारा फैल रहा है तो हम जो एंगल बनाएंगे उसको कम कर देंगे। एक चेन पे जैसे कि दो एंगल बनाते हैं तो एक एंगल बनाएंगे, और अगर हमारा पायदान सिकुड़ने लगा है तो हम क्या करेंगे, एक एंगल पे एक चेन पे दो एंगल, एक चेन पे दो एंगल। इस अब देखिए फिर आगे वाला चेन पे एक एंगल बनाएंगे। तो इस तरह से हम बनाते जाएंगे। तो ये हम थोड़ा सा ध्यान रखेंगे और इसको इसी तरह से बनाएंगे। या तो दो एक बार एक राउंड जो हम घूमेंगे तो उस पर हम क्या करेंगे, एक चेन पे दो एंगल बनाएंगे और फिर दूसरा राउंड में एक एंगल पे एक एक चेन पर एक एंगल इस तरह से बनाएँगे। तो हम आगे आगे राउंड जितना घूमते जाएँगे, एक बार बनाएँगे एक एंगल, एक बार बनाएँगे दो एंगल, तो इससे हमारा सिकुड़ेगा या फैलेगा नहीं। और इसके बावजूद भी अगर सिकुड़ रहा है या फैल रहा है तो आपको ये ध्यान रखना होगा। जैसे ही देखिए कि आपका सिकुड़ने लगा है तो एंगल को बढ़ा दीजिए और अगर फैलने लगा है तो एंगल को घटा दीजिए। इस तरह से आपका बनते जाएगा। तो इस तरह से देखिए डोरमेट आप जितना बड़ा चाहेंगे उतना बड़ा डोरमेट बना करके आप तैयार करते जाएंगे। जी दोस्तों, आपको मेरा ये पायदान का डोरमेट का डिज़ाइन कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन पसंद आया हो, ये मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा और ढेर सारा शेयर कीजिएगा। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.